दोस्तों क्या आप अपने documents, jewelry और cash को घर में safely store करना चाहते हो और अपने घर की non smart devices को smart बनाना चाहते हो तो आज हमारे पास है ozone की तरफ से दो products जो आपके ये सारे problems का हल होने वाला है पहले है ozone की तरफ से आने वाला उनका digital safe tusker 11 और second product है उनका smart plug आज के इस वीडियो में मैं इन दोनों products की complete details आपके साथ share करूँगा तो चलिए products को देखने से पहले ozone company के बारे में जान लेते हैं और उसके बाद हम देखेंगे tusker 11 और उसके बाद हम देखेंगे ozone के तरफ से आने वाला smart plug ozone company architectural hardware industry में most popular brand नों में से एक है इस industry में ये लगातार grow कर रहा है अगर आप इनके website पे जाते हो तो आपको agricultural hardware जैसे कई सारे products देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको 5000 से भी ज्यादा products देखने को मिलता है जैसे electronic security, digital products, glass door hardware, door control device, kitchen furniture fittings, sensor door, intelligent log, digital log, digital safe, smart plug, smart camera, smart door bill ऐसे 5000 से भी ज्यादा products यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मैं आपको यह recommend करूँगा कि आप इनके website को ज़रू से visit कीजिएगा करके इनके product range को चेक कीजिएगा एक बार ozone company के बारे में जान लिया अब चलिए देखते हैं ozone के तरफ से आने वाला उनका digital safe Tusker 11 को हमारे पास दो प्रोड़क्ट से एक प्रोड़क्ट आप देखी सकते हो यह है Tusker 11 यह एक 16 लिटर का pin based digital safe है और इसके अंदर और एक चीज़े product है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो इसके बारे में थोड़ा सा पहले मैं आपको बता देता हूँ इसका स्पेसिफिकेशन क्या है इसका अगर आप size जाना चाहते है तो वह आपको आपको स्क्रीन टो पर दिख रहा होगा इसका जो dimensions है वह क्या है इसका weight है 9.5 kg काफी यह एक solid built एक भारी आपका safe है और उसके साथ इस पर आपको दो साल का warranty मिलता है यह बेस्ट यूज होगा अगर आप इस पर cash रखना चाहोगे ज्वेली रखना चाहोगे documents, passports अचलिए हमें यहां पर बॉक्स में क्या-क्या मिलता है एक की जिसे यूज करके हम अभी इसे open करेंगे इसके साथ एक paper मिलता है इसके साथ और हमें यहां पर मिल जाता है operating manual जो आपको पूरा detail में बता देगा कि इसको आप कैसे operate कर सकते हो तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे की को यह जो ozone आपका लिखा हुआ है इसे हमें हटाना होगा हटालिया अब देखिए यहां से एक की लगाने के जगा आया की लगाया एंड इसको रोटेट किया यह उपें हो लिया एंड इसके अंदर और भी कुछ चीजे मिलता है हमें एक ozone की तरफ से एक स्मार्ट प्लग भी मिलता है मोटा मोटा स्क्रूज मिलता है जिससे हम यहां यहां पर पीछी आप शौर आपको दिख रहा होगा यह जो होल से हां पर अवेलेबल है यहां से आपको यह फिक्स कर सकते हो आप जिससे यह उठा के लेके कोई ना भाग पाए उसके साथ हमें मिलता है बैटरीज वरी गुड एंड मिलता है हमें एक एमर्जरी चार्जर य पावरबंक तरह आप इसे यूज कर पाओगे इसके अंदर बैटरी डाल के यहां पर यह डालने से आपको यह इसको पावर बिल जाएगा और आप इसे यूज करके फिर अनलोक पाओगे बैटरी लग गया यह देखिए बैटरी लगाने का जगह है यहां पर एंड पीछी कि रिसेट वाला बटन है ग्रीन कलर का इसे दबाऊंगा रिसेट हो गया अब यह पास्फर मांग रहा है इन हो गया राइट जैसे घुमाया यह फिर से लॉक हो गया ने खुल रहा है क्या करना होगा है है दबाएंगे वान टू थ्री फोर है एक साउंड होता है क्लिक करके और ओपिन हो जाता है अंदर काफी अच्छा जगाह है दो रैक है यहां पर नीचे और स्पेस बहुत बढ़िया स्पेस है इसके अंदर अगर मैं चाहता हूँ कि मैं यहां पर नंबर्स एंटर कर रहा हूँ खोलने के लिए तो किसी को ना दिखे कौन सा नंबर में इंटर कर रहा हूँ तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा मुझे है थार देन स्टार देन नवगके दिखिए जीरो आ रहा है नंबर यह ए फोल्हें कुल गलर खुander प्रत कुछ ना हो रहा है यह कुछ नहीं हो रहा है और मेरे पास पर एकांपल तो यह जो बैटरी बॉक्स है इसके अंदर मैं बैटरी डाल लूँगा बैटरी डाल लिया यहां पर एंड इसके यहां पर लगाएंगे करो फोटरी यह जो है तो यह इस यह यह इसके अगे डाल है यह बढ़े हैं देन बश्म, NDE, 2,1,2,2,3,1,2,1,2,2,2,3,2,1,2,1,2,3,0,3,2,1, sin,2,2,2,2,2,3,e1,2,3,2,2,2,2,1,2,3,4,2,3,2,2,4,3,2,1,2,3,2,4,3,1,2,4,3,2,2,2,1,2,1,2,2,3,2,2,3,1,2,1,2, अगर एक बार किसी का दिखा दोगे कैसे क्या करना है I don't think उसको और किसी का इनो फिर से बताना यह दिखाना ऐसा कुछ पड़ेगा बहुती सिंपल और इजी तो यूज है अगर आपके पास कोई डिवाइस है जो स्मार्ट नहीं है आप उसको रिमोटली ओन और नहीं कर सकते हो तो उस चीज को आप इसे यूज करके कर सकते हो यहां पर आपने इसको लगा दिया प्लग पे और यहां पर आपने जो भी आपका प्रोड़क्त है उसे आपने प्लग इन कर दिया और इस चीज को आप मोबाइल से कंट्रोल कर सकते हो एक यूजर मैनूल इसे यूज करने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा ओजो आपको यहां पर साइन अप करने के बाद आपको यहां पर साइन अप करने के बाद आपको यहां पर साइन अप करने के बाद आपका यह एप काम करना सार्ट कर देगा और उसके बाद यह बोलेगा एड़ द्वाइस तो मैं यहां पर इसा आउन कर लेता हूँ ब्लू लाइ यह एक है जिसे हम इसे टेस्ट करेंगे दोनों से आप कर सकते हो वाइ-फै से भी कर सकते हो ब्लुटूफ से भी कर सकते हो तो अगर आपके पास वाइ-फै अविलेबल नहीं है नो प्रॉब्लम अब ब्लुटूफ से भी कर सकते हो अभी ओन है मैंने इसको आफ किया है ठीक है अब इसे यहां पर लगाता हूं अब भी आफ है पर सामने आजाता हूं ओके यह देखते हैं ओन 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 अब तो अब चलिए वाइस कबर का यूज करके इसे ऑन ओफ करके देखते हैं ओके गूगल तो दोस्तों आपने देखा कि वाइस कमांड का यूज करके भी आप इस स्मार्ट प्लग से डिवाइसेस को आउन और ओफ कर सकते हो अगा है पावर है टाइमर है और सेटिंग से वहां पर जाके आपकी इनो यह सारा जो चीजे है वह आप चेंज कर सकते हो बहुत ही बढ़िय यह सिंपल इंटरफेस है आराम से इनो चीजे करके ताइमर लगा के कि इस टाइम के बाद बंध हो जाएगा या फिर इनो ओन हो जाएगा यह सब कुछ एड़ शेडूल करके आप डे टाइम सब कुछ उहां पर देखे आप वहां पर सेफ कर सकते हो इस बार को इस टाइम मे अफ हो जाएगा या फिर on हो जाएगा दोनों का ही आपका option off का भी on का भी आपका Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday करके आप यहां पर schedule बना सकते रूस हिसाब साब इसे control कर सकते हो वो तो है ही और instantly जब चाहे आपने mobile app खोला और just on किya on हो गया, off किya, off हो गया एक अधा must, must चीज है दोनों ही बहुत ही बड़ी है प्रोड़क्त है और जोन की तरफ से अगर आपको लेडा है वीडियो के दिस्क्राश्य में लिंक मिल जाएगा and that's all also thank you so much for watching, I love you, chalo, bye